नमस्कार दोस्तों। दोस्तों पिछले एक सप्ताह से एक वीडियो काफ़ी वायरल है यूट्यूब में। हर व्यक्ति, हर मीडिया सिर्फ यही चीज़ें दिखा रही है। ये कहानी, यह घटना chhotuyadav और aarti yadav की प्रेम कहानी से संबंधित है, जो कि काफ़ी संवेदनशील घटना माना जा रहा है। और मीडिया और यूट्यूबर लगातार वहां जा जाकर उन्हें क्वेश्चन पूछ पूछ कर उनको हमेशा जख्मों को गहरा कर रहे हैं। तो ये क्या है मामला, इसे विस्तार तरीके से हम लोग जानने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, दरअसल यह घटना Bihar राज्य के अररिया ज़िले के एक गांव की है, जहां पर पूरी तरह से यादव फैमिली रहते हैं। कहा जाए तो उस गांव में पूरी तरह से यादव लोग रहते हैं। और वहीं पर एक chhotuyadav और aarti yadav दोनों प्रेम प्रसंग में पड़ते हैं, जिसकी आरती के घर से लगभग एक डेढ़ किलोमीटर दूरी में उसका लड़का का, chhotuyadav का घर होता है। और वे एक दूसरे से दो वर्षों से प्रेम प्रसंग में पड़ जाते हैं। और प्रेम उन लोगों का इतना गहरा और इतना जुनूनी जुनून तक चल जाता है कि उनके घर वाले, आरती के घर वाले और छोटू के घर वाले को भी यह पूरी तरह से पता चल जाता है। लेकिन chhotuyadav के घर वाले में नाराज़गी नहीं थी, उन लोगों को लगा था कि दोनों एक ही कास्ट के हैं तो शादी हो जाएगी। लेकिन आरती के घर वाले में थोड़ी सी दुविधा उत्पन्न हो गई थी। आरती के घर वाले के, के विषय में कहा जाता है कि वे नहीं चाहते थे कि वो लड़का हमारे घर में दामाद बनकर आए। इसी के वजह से एक दिन बीते एक सप्ताह पहले आरती की भाभी और उसके पूरे फैमिली वाले उसे, छोटू को पूरी षड्यंत्र रूप से बुलाते हैं और यह बहाना करके बुलाते हैं कि आइए हम शादी की बातें करेंगे। तो इसी वजह से लड़का करीब बारह दो बजे के आसपास में रात में उसके घर पहुंचता है। तो घर में वह देखता है कि उसके आरती के सारे फैमिली लोग, उसके पापा, उसके भैया, उसके भाभी और उसके जीजा जी के साथ जीजा जी का भाई, ये सारे लोग वहाँ पहुँचे हुए हैं। और उनको, उन लोगों का भीड़ देखकर छोटू, थोड़ी सी छोटू के मन में थोड़ी सी बेचैनी जरूर होती है, लेकिन फिर भी वह घर पहुँच जाता है। पहुँचने के बाद वो सारे लोग एक कमरे में उसे बंद कर देते हैं। बंद करने के बाद उन, उन लोगों को, उस लड़के को लाठी डंडा मुक्के घुसे से मार मार कर बेहोशी की हालत में कर देते हैं। ये इतना ही नहीं, छोटू के पापा का कहना है कि उस लड़के को मार मार कर पैर हाथ सारे तोड़ दिए गए थे। साथ ही साथ इतना बीतने, इतना होने के बावजूद भी उन लोगों के दिल में थोड़ी सी ठंडक नहीं पहुंची और उन्होंने बिजली का तार लाकर उसके शरीर में भिड़ा दिए, जिसके कारण उसकी मौत हो गई। और इस तरह इस मार्मिक घटना का अंजाम उन सारे फैमिली ने दे दिया। सुबह में गांव के आसपास के सारे लोग और गांव के आसपास के साथ-साथ बहुत इलाकों पर यह चर्चा का विषय बन गया और सारे लोग जानने लगे कि इस तरह की घटना का अंजाम एक घर वाले ने दे दिया है। तो भीड़ भाड़ हो गई, पुलिस आ गई और पुलिस आने के एवज में दो व्यक्तियों को पकड़ लिया गया। बाकी जितने भी व्यक्ति थे वो सारे भाग गए। घटना का जब वो अंजाम दे रहे थे उस वक्त लड़की को, आरती को, उसके दूसरे कमरे में जाकर बंद कर दिया गया था, जिसके कारण लड़की आ नहीं पाए।
दोस्तों, लड़की को भी मार मार कर दूसरे कमरे में बंद कर दिया गया था ताकि वह लड़की उस लड़के के सामने ना आ सके या फिर किसी तरह की दूसरा घटना ना हो। कुल मिलाकर उन घर वालों का सोचना था कि इस लड़की को और लड़के को दो, दोनों को हत्या कर दी जाए और अपनी पगड़ी की रक्षा की जाए। और यही हमारे गांव के आसपास के समाज में यही होता आया है, अपने पगड़ी की रक्षा और अपने आत्मसम्मान को बचाने के चक्कर में लोगों को इस तरह बेरहमी से हत्या कर दी जाती है। और इस तरह की घटना सिर्फ वहाँ नहीं हुई बल्कि कई क्षेत्रों में हुई है। दोस्तों, अभी इस घटना घटने के बाद पुलिस ने तो अपना काम करी है और दो व्यक्ति को अभी तक उसके पापा और एक शायद उसके भाई को अपने गिरोह में ली है और उसके बाद बाकी बचे हुए जितने भी अपराधी थे वो भाग गए हैं। अब उसको पकड़ने में अभी तक पुलिस असमर्थ रही है। बिहार की कानून व्यवस्था को इस पर विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए। दूसरी बात है, इस तरह की घटना जो अंजाम हुई है, क्या मैं समाज के लोगों से मैं कहना चाहता हूँ कि इस तरह की जो घटना का अंजाम लोगों ने दे दिया है, क्या इस तरह दोनों की हत्या, chhotuyadav की हत्या कर देने के बाद क्या प्रेम प्रसंग आने वाले कल में ख़त्म हो जाएगा? क्या आरती को आपने अपनी पगड़ी बचाकर आरती को अब उसके आरती को एक अच्छा घर में उनका शादी कर दिए, या फिर आरती की भविष्य को आप चिंता इतना अच्छा से किए कि आरती की ज़िंदगी अब सही हो जाएगी? ये सोचने वाली बात है, क्योंकि जिस वक्त इस chhotuyadav की मृत्यु हुई थी, chhotuyadav की हत्या हुई थी, उसके बाद आरती आरती रो आरती का रो रो कर बुरा हाल था और सारे लोगों को वह पुलिस पुलिस में जाकर सारे घर वालों के बारे में बता दिया है कि इसमें कौन-कौन लोग शामिल थे। तो आरती की खुशी अगर आप चाहते थे तो इस तरह सोचना आपको नहीं था, क्योंकि दोनों तो एक ही कास्ट के थे, चाहते तो आप दोनों को शादी कर सकते थे और उनकी बात बात की ज़िंदगी वो कैसे करती वो दोनों समझ लेते, लेकिन आप लोगों ने ऐसा किया नहीं। समाज के लिए यह बहुत ही निंदनीय और बहुत ही मार्मिक घटना है और समाज के लोगों को यह बेहतर तरीके से सोचने की ज़रूरत है, क्योंकि आजकल के दौर में ये व्यवस्थाएं नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अब इक्कीसवीं सदी है और सबको समझ विकसित हो चुकी है, सब अच्छे बुरे की चिंता सब करते हैं। आप आरती के भविष्य की चिंता करते थे वो तो हुआ नहीं, क्योंकि आरती अभी जिस दिन से यह घटना हुई उस दिन से उसका खाना पीना सब बंद है और बंद होने के दौरान वह इतना शांत है, ना ही खाती, हमेशा बेहोशी की हालत में होती है। साथ ही साथ मीडिया बंधुओं और यूट्यूबर को लोगों को मैं कहना चाहता हूँ कि यार इस घटना को अंजाम दिए हुए एक सप्ताह से ज़्यादा हो गया और अभी तक लगातार मीडिया वाले उस आरती को, उस पीड़िता के सामने जा जाकर लगातार प्रश्नों की बौछार लगा देते हैं कि इस घटना कैसे हुआ, आप उसके साथ कैसे प्रेम करते थे, कितना दिनों से थे, या था, मतलब कुछ भी वहाँ जा लगातार जा जाकर उसके प्रश्न पूछ पूछ कर उनका और भी हृदय और उसके, कहा जाए तो उसके जख्मों को और हरा कर रहे हैं। एक medea wala तो ऐसा था जिसने यह भी बोल दिया कि क्या आप चाहते हैं कि उसके छोटू के नाम पर एक चौक में उसकी मूर्ति लगा दिया जाए, उसके नाम का एक रास्ता बना दिया जाए। इस तरह की लोग medea वाले बताते हैं। तो ऐसे मीडिया बंधुओं से मैं बोलता हूँ कि शिक्षण व्यवस्था को ही मजबूत करने की ज़रूरत है। शिक्षा अगर हर पहलू हर जगहों में अगर फैल जाए तो लोग इस तरह की घटना का अंजाम नहीं देंगे, ताकि सारे लोगों के पास समझ विकसित हो जाएगा और बहुत सा मार्मिक तरीके से सोच सोच कर लोग अच्छी समाज का निर्माण करेंगे। आज के नवयुवक और युवक और युवतियों से कहना चाहता हूँ कि आप प्यार में ज़रूर पड़ें, लेकिन सारी परिस्थितियों को सोच समझकर लोगों को एक दूसरे के पहल करके ही इस काम का अंजाम दें, क्योंकि प्यार के दुश्मन पुराने दौर से ही रहे हैं और अब भी यह चलता आ रहा है। तो इस तरह की घटना घट जाना काफ़ी निंदनीय और काफ़ी मानसिक संतुलन को ख़राब कर देती है। तो दोस्तों, यही वीडियो था और वीडियो के माध्यम से मैं बताना चाहता हूँ कि इस घटना से हमें एक समझ और शिक्षा मिल जाती है कि प्यार में पड़ जाना और उस अपना भविष्य का निर्माण करना दो अलग चीज़ें होती है। इसलिए प्यार में पढ़ने से पहले आप अच्छी तरह अपने घर वालों का भी ख्याल रखें, साथ ही साथ अपने व्यवहारिकता में भी मजबूती दें, ताकि लोग आपके बारे में अच्छाई के साथ अपनी बातों को स्वीकार कर सके। दोस्तों, आपकी क्या राय है, आप comment सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। नमस्कार, जय हिंद।